हेलो सब्सक्राइब वीडियो में आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में हम उन्बॉक्सिंग करेंगे सैमसंग गैलेक्सी वाच जी हाँ यह सैमसंग की लेटिस्ट वाच है जो सैमसंग ने अपने नोट 9 के साथ मुझे वो अनॉंस किया था और इंडिया के अंदर यहाँ पर फाइनली यह आपको मिल जाएगी मिड अक्टोबर से यह अवैलिबल हो गी थी पर्चेस करने के लिए आपको दो अलगलग वेरेंट्स मिलते हैं यहाँ पर जो 42 mm वाली है वो आपको 24,992 मी बिलेगी और मेरे पास 46 mm वाली है यह आपको 39,992 मी में बिलेगा मेरे पास जो है इसके अब को इसफ्र करने मिलता है लेकिन अगर आप 42 mm वाली ले तہ उसमें आपको रोज गोड और midnight black वाला जो कलर मिलता है वैसे rose gold वाला बहुत ही कमाल का है यहाँ पे आप लोगको यह जो watch मिलती है बहुत सारे features मिलते है जो Samsung का gear S3 था ना इसका previous वाला उससे भी बहुत सारे improved features आपको मिलते है जाड़ा ने विसनी करते हैं मैं आप लोगको इस वीडियो में Samsung Galaxy Watch की unboxing और इसके बहुत सारे features के बारे में यहाँ पे बता रहता हूँ अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe कर लिजिए और साथ में ये bell icon भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे latest videos की notification जल्दी से मिल जाए तो box आप देखेंगे आपको उजिस तरगे का मिलता है सामने लिका है galaxy watch और नीचे देखेंगे 4.6 cm जैसे कि मैं आप से बता है ता 46 mm वाली है जो मेरे पास आई है और Bluetooth यहाँ पे लिखा गया है आपको इसमें NFC, GPS, Wi-Fi और LT connection का भी option मिल जाता है जो काफी अच्छी बाते है और यहाँ पे right side में देखेंगे तो आपको remaining specs जो वो दी गई है यानि कि highlighting features उन्होंने बताई है long battery life यहाँ पे लिखा गया है आपको वैसे देखा जाए honestly तुम्हें एक दिन से use कर रहा है battery इसकी काफी अच्छी चल रही है यहाँ पे auto fitness और wellness tracking का भी आपको feature मिलता है 39 अलग-अलग आपको workout activities इसमें मिलती है और नीचे water resistant है आपको 5 ATM rating मिलती है यानि कि 50 meter तक आप इसको पानी में लेके जाके इसका इस्तिमाल कर सकते है और पीछे भी देखेंगे तो थोड़ी बहुत और remaining details आपको यहाँ पे मिल जाती है तो जाड़े मिसनी करते हैं फटाबर से इसकी unboxing शुरू करते हैं और यह देखेंगे box को हमने open कर दिया है और सबसे पहले आप देखेंगे आपको watch मिलती है यहाँ पे मैं physical order के बात करूँ तो आप देखेंगे सामने की तरफ आपको यहाँ पे जो display मिलती है यह एक super amulet display और colony gorilla glass की protection के साथ में भी आपको मिलता है और यहाँ पे आप लोगो यह एक rotating wheel मिलती है उपर जहाँ पे आपका जो interface होता है अंदर का वो आप इस तरीकी से इस जो वो इस्तेमाल कर सकते है जो मैं आपको आगे वीडियो में बता दूँगा साथ में इसके जो resolution मिलता है इस display का वो 360 by 360 का आपको जो देखने को मिलता है यहाँ पे आपको speaker मिलता है आपको mic hole मिलता है दो अलगलग आपको buttons मिलते है एक आपको back करने के लिए एक आपको power on off करने के लिए और इन buttons का भी आप बहुत multifunction तरीके से जो इस्तेमाल कर सकते है और यहाँ पे जो मैंने आपको अगर build quality की बात करता है तो यह आपको ML HDD grade भी जो मिलती है जो काफी सही बात है और यहाँ पे पीछी की तरफ देखेंगे तो आपको heart rate sensor जो देगा दिया गया है जो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते है तो यह watch वैसे मुझे काफी सही लेग रही silver color आप देखेंगे और अगर rose gold वाला होता तो थोड़ा better होता मुझे rose gold personally काफी अच्छा लगता है खेरिया आपको कुछ इस तरगी क्यों मिलती है इसको side में रखते है देखते हैं कि box में आपको क्या कुछ मिल जाता है तो यहाँ पे आप लोग को देखेंगे दो अलग अलग box मिल जाते हैं अंदर की तरफ और सबसे पहला अगर मैं box निकाल के आपको बता दू तो यह actually में इसका charger है जिहां यह charger है आप इसको जो वह charge कर सकते हैं वैसे इसका charging dock थोड़ा सा अलग है वह आपको बता रहे था कुछ इस तरह के का मिलता है तो यहाँ पर आप आप देखेंगे यह इसका charging dock जहांपे आपको अपनी watch को कुछ इस तरह के से जो वह डॉक करना पड़ेगा यह देखेंगे यहाँ पर इस तरह के से और यह जो charger हो आपके box में मिलता है तो आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं अगर वो पुराना हो जाता है तो यह कुछ इस तरीकी का आपको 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 मिलता है पर्टिकुलर clock face में आपको कस्टिमाइस कर भी option मिलता है अलगलर clock face में अलगलर color भी मिलते हैं आप वो भी change कर सकते हैं प्लस अगर आपके बास gallery में इसके अंदर आपके phone के अंदर mobile से Bluetooth से connect कर लेते हैं तो आपके gallery में जो जो फोटो से आप वो भी यहाँ पर clock face में set कर सकते है और यहां पर अगर आप देखेंगे मैं left की तरफ जो वो swipe करता हूँ तो यह वो सारे notification आपको दिखा देता है आपके email के instagram के जो आपने mobile से connect करके रखा है तो आपको यहां पर show कर देता है जो भी calls वगर आता है वो सारी चीज़ आपको यहां पर दिखा देता है अगर आ आप चाहें तो touchscreen का भी इस्तेमाल करते हैं लेकिन वील कूल लगता है मैंने इस्तेमाल किया बहुती फास्ट और accurate है तो मज़ा आ जाती है और साथ में अगर उपर की दरफ से नीचे की दरफ स्वाइप करते हैं आपको सारा notification पैनल की चीज़े आपको यहां पर दिखा देत और उसके बाद storage और आपको devices का सारे information देता है बैटरी आप देखेंगे आपको यहां पर 472 एमेज की आपको बैटरी मिलती है इससे आप यहां पर बैक जा सकते हैं और उसके बाद आपको यहां पर इसके अंदर Tizen OS चल रहा है जिहां यह Tizen OS पर चल रहा है और Samsung आपको इस सकते हैं तो आप देखेंगे आपको weather information देता है फेवरेट से application आप यहां पर लग सकते हैं calories कितनी burn हुई है आपका heart rate यह सारे steps कितने आपने चले यह सारे information आपको रहता सकते हैं स्ट्रेस यह एक feature आपको बहुत अच्छा मिलता है आप कितने ज्यादा stress हो यह आपको बता अगरा भी सुन सकते हैं बहुत सारे news बगरा है बैरो मिटर से एड कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़े कर सकते हैं यहां पर यह वाला बटन दबाते हैं नीचे की तरफ वाला तो यह आपको अपने menu में लेकर चला जाता है जहापर अगर चाहें तो विल से भी navigate कर सकते application के लेकिन main खेल जो है वो इसके smartphone के application के अंदर है यहापे आप लोगो galaxy watch का application जो वो प्लेशर से install करना पड़ेगा और directly यह आपको अपने watch को इससे connect करना है Bluetooth से connect होने के बाद आपको वो सारे information यहापे दे रहेता है यहापे आप देखेंगे feature watch face वाला आपको जो शेक्शन मिलता है आप जाएंगे तो अलग-अलग तरीके के आपको यहापे watch face मिलते है आप चाहे तो वो उनका इस्तेमाल कर सकते है डाउलोड कर सकते है और यह सारे चीज़ आपको यहापे मिल जाती है जो मुझे काफी cool लगा है watch face डाउलोड भी करने का भी आपको option दे दिया है तो मेरे साब से बहुती कमाल की चीज़ है तो यह जो Samsung का Galaxy watch है यह actually में एकदम से premium है काफी accurate है touchscreen एकदम से smooth है और durable भी काफी है और मैं actually में कहता हूँ premium होता है और जो cheap Chinese watch होती ही वो cheap होती है क्योंकि जो features आपको इसमें मिल जाते है जो उसका feel है वो बहुत ही अलग है जो मज़ा आता है यूज करने का यह एकदम से अलग है तो इस तरीकी कि आपको Samsung Galaxy watch मिलती है इसके उपर में एक और वीडियो बनाऊँगा